नमस्कार प्यारे दोस्तों, एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पे। मैं आपकी होस्ट DR. Seema Tiwari एक बार फिर आपके लिए लेके आ गई हूँ एक न्यू Practice Set। तो दोस्तों सभी क्वेश्चंस Practice Set के बहुत ही इंपॉर्टेंट है आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से, और पूरा पूरा एक्सप्लेन किया जाएगा आपको, और साथ ही साथ रिलेटेड क्वेश्चंस भी बताए जाते हैं हमारे Practice Set में। तो वीडियो को पूरा पूरा लास्ट तक जरूर देखा करें। Let's start with question number one. Knockout tournament में जब नंबर ऑफ टीम 11 है तो नीचे के अर्ध में कितनी बाई दी जाएंगी? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और समझाने लायक क्वेश्चन है। देखिए आपको बता दें कि पूछा जा रहा है कि लोअर हाफ में कितनी बाई दी जाएंगी, तो इसका मतलब है सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि n is equal to यहाँ पे कितना है, तो n is equal to 11 है और नंबर ऑफ बाइज कितनी होंगी, तो जो नेक्स्ट the power of 2 है वो यहाँ पे हो जाएगा 16, और 16 में से हम 11 माइनस करेंगे तो हमें मिल जाएंगी नंबर ऑफ बाइज जो कि है आपकी 5। 5 बाइज हमें यहाँ पे मिल जाएंगी according to number of team 11। अब इन 5 बाइज को हमें अपर एंड लोअर हाफ में डिवाइड करना होगा कि अपर हाफ में कितनी बाइज दी जाएंगी। तो देखिए फॉर्मूला क्या होगा, N B minus one upon two, यानी कि नंबर ऑफ बाइज माइनस वन। तो नंबर ऑफ बाइज कितना है, 5 माइनस वन अपॉन टू हम करेंगे तो आंसर जो होगा वो होगा यहाँ पे 2। आंसर is, sorry यहाँ पे आंसर जो होगा 2, यानी अपर हाफ में कितनी बाइज दी जाएंगी तो 2 बाइज दी जाएंगी। और लोअर हाफ में अगर देखिए जो कि क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि लोअर हाफ में कितनी बाइज दी, कितनी बाइज दी जाएंगी, तो नंबर ऑफ बाइज माइनस वन, यहाँ पे सॉरी प्लस वन होगा अपॉन टू, यानी कि नंबर ऑफ बाइज कितनी है 5 और प्लस वन हम करेंगे अपॉन टू करेंगे तो यहाँ पे नंबर ऑफ बाइज जो लोअर हाफ में है वो होगा आंसर 3। तो आपको ये एक्सप्लेनेशन समझ में आ गया होगा और करेक्ट आंसर भी आपने गेस ही कर लिया है कि नीचे के अर्ध में कितनी बाई दी जाएंगी, तो option number A is correct here, यानी कि 3 बाइज दी जाएंगी नीचे के हाफ में। तो मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फार्टलेक प्रशिक्षण विधि किस, किस चीज के लिए उपयोगी होती है, किसके विकास में उपयोगी होती है? और सभी को पता है फार्टलेक प्रशिक्षण विधि को स्पीड प्ले मेथड के रूप में भी जाना जाता है। ये एक स्वीडिश टर्म है, गोस्टा एंड होल्मर ने इसकी खोज की थी और ये सहनशीलता को विकसित करने में उपयोग होती है। टेनिस में फोर हैंड ड्राइव सीखने पर क्रिया टॉप स्पिन सहित फोर हैंड में चेंज हो जाती है। इस प्रकार के प्रशिक्षण का स्थानांतरण किसका उदाहरण है? तो किस तरह का ट्रांसफर ऑफ लर्निंग यहाँ पे शो हो रहा है इस एग्जाम्पल में आपको बताना है। और देखिए सकारात्मक स्थानांतरण हो रहा है क्योंकि जो टेनिस में फोर हैंड ड्राइव जो सीखने पर जो क्रिया होती है टॉप स्पिन सहित फोर हैंड में रूपांतरित हो जाती है।
तो सीधे सीधे यहाँ पे सकारात्मक ट्रांसफर ऑफ लर्निंग यानी कि पॉजिटिव ट्रांसफर ऑफ लर्निंग की बात की जा रही है। थॉर्नडाइक ने परीक्षणों के आधार पर कितने प्रकार के सीखने के नियमों का प्रतिपादन किया था? ऑप्शन नंबर बी, तीन मुख्य नियमों का प्रतिपादन थॉर्नडाइक के द्वारा किया गया था। आप सभी को पता है, जिन्हें तत्परता का नियम, प्रभाव का नियम या अभ्यास के नियम के रूप में जाना जाता है। साथ ही साथ पांच गौण नियम भी दिए गए थे थॉर्नडाइक जी के द्वारा। जोड़ों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो इसे ऑर्थोलॉजी यानी कि स्टडी ऑफ जॉइंट्स के रूप में जाना जाता है। डिस्कस थ्रो का, डिस्कस थ्रो के सेक्टर का कोण कितना होता है? और बात की जा रही है डिस्कस थ्रो के लिए 34.92 degree is correct answer. Athletics federation of India की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन नंबर बी 1946 में एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी। टीसी योहानन का लंबी कूद में रिकॉर्ड रहा है तो कितना रहा है? देखिए option number A 8.07 metre record रहा है टीसी योहानन का लंबी कूद में। एथलेटिक्स में दौड़ शुरू करने के कितने प्रकार होते हैं? Option number B is correct here, दो प्रकार होते हैं। दो मुख्य विधियां होती हैं दौड़ को शुरू करने की। पहली जो है सभी स्प्रिंट रेसेस के लिए दौड़ झुक कर या ब्लॉक पर बैठकर ली जाती है, शुरू की जाती है। और दूसरा सभी प्रकार की मीडियम और लॉन्ग डिस्टेंस की जो रेसेस होती हैं वो स्टार्टिंग लाइन पे खड़े होकर स्टार्ट की जाती हैं यानी शुरू की जाती हैं। तो मुख्यतः दो प्रकार की विधियां होती हैं दौड़ शुरू करने की एथलेटिक्स इवेंट में। ट्रैक इवेंट्स की बात की जा रही है। एथलीट श्री राम सिंह का ओलंपिक में कौन सा स्थान रहा है? ऑप्शन नंबर डी सातवां स्थान रहा है। श्री राम सिंह 1976 मॉन्ट्रियल 2000, सॉरी 1976 मॉन्ट्रियल ओलंपिक में 800 मीटर फाइनल में ये सातवें स्थान पे रहे थे। खेल समाजशास्त्र का संबंध किससे होता है? तो ऑप्शन नंबर ए समूह के आपसी तालमेल से खेल समाजशास्त्र का संबंध है। संतुलन निर्भर करता है और देखिए वस्तु के चौड़े आधार पर निर्भर करता है संतुलन, यानी कि जब किसी वस्तु पर कोई बल एक साथ इस तरह कार्यरत होता है कि वस्तु ना तो रेखीय गति करे और ना ही घूर्णन गति करे, इस स्थिति इस स्थिति को हम संतुलन की स्थिति कहते हैं। और ये सबसे ज्यादा निर्भर करता है वस्तु के चौड़े आधार पर, जितना ज्यादा चौड़ा आधार होगा उतना ज्यादा संतुलन होगा। Okay, now the next question is asking that जल चिकित्सा का अर्थ क्या है? और जल चिकित्सा का मतलब होता है पानी से उपचार यानी कि हाइड्रोथेरेपी। वॉलीबॉल में सिर से ऊपर बाल का पा, बाल को पास देने में क्या होता है? तो दोनों हाथ की उंगलियों का प्रयोग होता है, ये आपको पता है। द्रोणाचार्य परितोष यानी द्रोणाचार्य अवार्ड किस वर्ष में आरंभ किया गया था? तो 1985 से द्रोणाचार्य पुरस्कार की शुरुआत की गई है। ग्रीस का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो अच्छे नागरिक तैयार करना इस करेक्ट आंसर, सॉरी अच्छे योद्धा तैयार करना। ग्रीस का मुख्य उद्देश्य जो है यूनान खेलों को जो है उत्तर एथेंस काल को स्वर्ण युग के नाम से जाना जाता है, आपको पता है दोस्तों। और जो मुख्य उद्देश्य था तो वो ये लोग खेल प्रिय तथा दूसरे देशों से युद्ध करते थे और जिसके लिए उन्हें तंदुरुस्ती की जरूरत थी और यूनान में खेल एवं शारीरिक शिक्षा अपने उच्चतम स्तर पर थी और अच्छे योद्धा तैयार करना इसका मुख्य उद्देश्य था। सिखलाई के नियम यानी कि सीखने के नियम किसके द्वारा दिए गए हैं? तो थॉर्नडाइक के द्वारा। निरीक्षण समझा जाता है, ऑप्शन नंबर सी सक्षम अवलोकन की अनुभूति है। निरीक्षण, निरीक्षण यानी कि सुपरविजन, एक ऐसी, एक ऐस, एक ऐसा, एक ऐसी आप कह सकते हैं कि अनुभूति है जिस, जिसे सक्षम अवलोकन की अनुभूति के रूप में जाना जाता है। ओके, नेक्स्ट, लिम्बरिंग डाउन कब करते हैं? तो लिम्बरिंग डाउन खेल के पश्चात किया जाता है। कूलिंग डाउन या लिम्बरिंग डाउन को वार्मिंग डाउन भी कहा जाता है और किसी प्रशिक्षण के बाद शरीर को वापस नॉर्मल स्टेज में लाने को लिम्बरिंग डाउन कहा जाता है और कम से कम पाँच से दस मिनट तक जॉगिंग व वॉकिंग करना ही लिम्बरिंग डाउन है। बड़ी मांसपेशी यानी कि लार्जेस्ट मसल ग्लूटियस मैक्सिमस सबसे बड़ी मांसपेशी होती है और सार्टोरियस सबसे लंबी मांसपेशी है। आम लोगों को किस प्रकार का कैंप अधिक से अधिक आनंददायक होता है? Option number D is correct here, प्राकृतिक कैंप। आसन किस प्रकार के योग के अंतर्गत आते हैं? हठ योग। हठ योग एक अनुशासन है जिसका उद्देश्य शरीर और मन पर नियंत्रण द्वारा मानसिक पवित्रता प्राप्त करके पूर्ण स्वास्थ्य सुनिश्चित करना होता है। तो आसन जो होते हैं वो हठ योग के अंतर्गत आते हैं। यह लिगामेंट्स की चोट है तो इसे मोच यानी स्प्रेन के रूप में जाना जाता है। भगवान जीएस का संबंध किस प्रकार के खेलों से है? तो ओलंपिक खेलों से है। जो ओलंपिक गेम्स है, ओल्ड एंशिएंट ओलंपिक गेम्स, वो ज्यूस भगवान के सम्मान में एवं नीमियन खेल जो है ये भी भगवान ज्यूस के सम्मान में आयोजित किए जाते थे। तो ओलंपिक एवं नीमियन खेलों का संबंध जो है वो गॉड ज्यूस से है। माइकल जॉर्डन किस खेल से संबंधित है? तो बास्केटबॉल से इनका संबंध है। पिंग पोंग किससे संबंधित है? तो टेबल टेनिस। टेबल टेनिस 19वीं शताब्दी के शुरुआत में इंग्लैंड में खेला जाता था, तब इसे गोसिमा और विप वैप के नाम से जाना जाता था। ओके, और उस फिर बाद में इसे जो है पिंग पोंग के नाम से पुकारा जाने लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में मनोविज्ञान क्या है? तो व्यवहार का विज्ञान है, आप सभी को पता है। ठीक है, जो वर्तमान में जो करेंटली जो मनोविज्ञान है उसे व्यवहार के अध्ययन के रूप में जाना जाता है। बाई का संबंध किससे है? तो प्रतियोगिता से होता है, आप सभी को पता है। पहले क्वेश्चन में हमने आपको बता दिया है कि बाई कैसे निकाली जाती है। पेस दौड़ों का संबंध किससे है? ऑप्शन नंबर बी दमखम। पेस दौड़ों का अर्थ होता है एक दौड़ की पूरी दूरी को एक निश्चित गति से दौड़ना।
800 मीटर व अधिक दूरी की दौड़ पेश दौड़ों में ही शामिल की जाती हैं। तो दमखम से इसका संबंध है। दमखम को इंग्लिश में क्या कहते हैं दोस्तों, ये आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा। हृदय में कितने चैम्बर होते हैं? तो चार, टू ऑरिकल एंड टू वेंट्रिकल। शरीर की संरचना का अध्ययन क्या कहलाता है? तो शरीर रचना यानी कि एनाटॉमी, शरीर रचना विज्ञान। प्रकृति में रहकर प्रकृति के समीप रहने का अनुभव क्या कहलाता है? तो इसे शिविर के रूप में जाना जाता है। प्रकृति में रहकर प्रकृति के समीप रहने के अनुभव को शिविर कहते हैं। नेक्स्ट, कैंप फायर समिति होती है, तो देखिए किसमें होती है? शिविर में कैंप फायर समिति जो होती है। शरीर के द्वारा शरीर के लिए की गई क्रिया शारीरिक शिक्षा होती है, यह परिभाषा किसने दी है? Option number D JP Thomas के अनुसार यह परिभाषा दी गई है। नेक्स्ट, निम्न को कालानुक्रम में आपको व्यवस्थित करना है, कालानुक्रम के अनुसार सही क्रम में व्यवस्थित करना है। तो देखिए सबसे पहले आएगा आपका कॉमनवेल्थ गेम्स 1930 से शुरू हुए थे, एशियन गेम्स 1951, अर्जुन पुरस्कार 1961 और राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की शुरुआत 1991-92 से की गई थी। तो ये सही क्रम में अरेंज है कालानुक्रम के अनुसार। नेक्स्ट, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। देखिए हृदय का संबंध जो है वो ब्लड से होगा, फेफड़े का संबंध जो है वो ऑक्सीजन से है, लिवर का संबंध जो है वो बाइल से है और पैंक्रियाज का संबंध इंसुलिन से है। Now let's move to next question and it is asking that शरीर यांत्रिकी में कौन सा आंतरिक बल माना जाता है? ऑप्शन नंबर सी मांसपेशी बल, यानी कि बॉडी में बॉडी मैकेनिक्स में मसल फोर्स जो है वो इंटरनल फोर्स के रूप में जाना जाता है। प्राकृतिक तौर पर खेल प्रशिक्षण में लंबे समय की योजना होती है, तो कब होती है? देखिए प्रतियोगिता केंद्रित, यानी कि जो मैक्रोसाइकल होते हैं वो कंपटीशन फोकस्ड होते हैं। शरीर के जोड़ों में गति की परिधि को मापा जाता है, तो किसके थ्रू मापा जाता है? गोनियोमीटर इज करेक्ट आंसर. शरीर के जोड़ों में गति की परिधि को गोनियोमीटर से मापा जाता है। स्पायरोमीटर से मालूम है फेफड़ों की क्षमता मापी जाती है, स्कोलियोमीटर से स्कोलियोसिस को मापा जाता है और स्किन फोल्ड कैलिपर जो है वो मोटापे को मापता है। नेक्स्ट, ये यहाँ पे स्टैटिस्टिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और देखिए कथन में क्या बोला जा रहा है कि एक चेस खिलाड़ी को प्रतियोगिता के दौरान चोट नहीं लगती है और दूसरा एक खिलाड़ी को चोट से बचने के लिए वार्म अप की आवश्यकता होती है। तो दोनों ही कथन यहाँ पे सही है, लेकिन जो आर है वो एक ही सही व्याख्या नहीं करता है। Next question is asking that प्रकृतिवाद के संस्थापक के रूप में किसे जाना जाता है? तो प्रकृतिवाद रूसो की बात की जा रही है। स्पाइनोग्राफ कौन सी विकृति को मापता है? तो स्कोलियोसिस को। देन बच्चों में विटामिन डी की कमी से क्या होता है? तो सूखा रोग हो जाता है। डायर परीक्षण टेस्ट किस खेल से संबंधित है? तो टेनिस से इसका संबंध है। नेक्स्ट, दीवार को धकेलना कौन से व्यायाम का उदाहरण है? तो आइसोमेट्रिक व्यायाम होते हैं, ऐसे व्यायाम जो जिसमें जो मूवमेंट है वो दिखाई नहीं देता है। बहुलक की गणना की जाती है। Correct answer is option number C, summation F D X upon N into L is correct answer. Periodization की प्रक्रिया में कुल कितनी अवस्थाएं होती हैं? तो तीन अवस्थाएं होती हैं, माइक्रोसाइकिल, मीजोसाइकिल एवं मैक्रोसाइकिल। रक्त का थक्का जमाने के लिए कौन सा विटामिन जो है वो जिम्मेदार है? Option number C, vitamin K. गति के नियम के प्रतिपादक कौन है? तो न्यूटन। बाइल स्रावित होता है कहाँ से? तो लिवर से, और बाइल जो है वो गॉल ब्लैडर में स्टोर होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। एक घंटी के आकार के वक्र से पता चलता है सामान्य विवरण कारण। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है कि नमूना, नमूना समरूप है तथा समानता से वितरित है, तो ये यहाँ पे सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलान करना है। तो ताराचंद कमेटी का गठन आपको पता है दोस्तों कब किया गया था? 1948 में। शारीरिक शिक्षा मनोरंजन के केंद्रीय सलाहकार समिति यानी परिषद का गठन कब किया गया था? तो 1950 में किया गया था। And next question is asking that, same question है इसका जो ऑप्शन रह गया है वो देखिए कि अखिल भारतीय खेल परिषद की स्थापना कब की गई थी? तो 1954 में की गई थी। एवं एडहॉक समिति की स्थापना कब की गई थी? तो 1947 में की गई थी। तो ये हमने आपको सही एस्टेब्लिशमेंट ईयर यहाँ पे बता दिए हैं। अगेन देखिए, तर्क से संबंधित क्वेश्चन है कि खेल कूद में सांस्कृतिक मूल्य होते हैं, सही है। और प्राचीन ओलंपिक खेलों को आयो, का आयोजन ग्रीस में ओलंपिया क्षेत्र में उसके ज्यूस देवता के सम्मान में किया जाता था, ये भी यहाँ पे सही है। नेक्स्ट, तो ए एवं आर दोनों सही है एवं आर जो है वो ए का सही स्पष्टीकरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न को कालानुक्रम में व्यवस्थित करना है फिर से। तो देखिए कॉमनवेल्थ गेम्स जो है वो 1930, एशियन गेम्स 1951 और अर्जुन अवार्ड की शुरुआत जो है यहाँ पे 1961 को की गई थी और राजीव गांधी की शुरुआत जो है 1991 एवं 92 में की गई थी। सहकुशलता पारस्परिक संबंध के बीच की श्रेणी यानी कि कोफिशिएंट कोरिलेशन के बीच की दो श्रेणियों का प्रयोग किया जाता है। तो कौन सी है देखिए, option number C minus one माइनस वन से प्लस वन। कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन में माइनस वन से प्लस वन इन दो श्रेणियों के बीच की श्रेणियों का प्रयोग किया जाता है। वेट लिफ्टिंग प्रतियोगिता में दो प्रयासों के मध्य न्यूनतम कितना वजन बढ़ा सकते हैं? Option number C five kilogram is correct answer. फुफ्फुसी प्रचलन का मतलब क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए ऑक्सीजन रहित रक्त को हृदय से दूर ले जाना, यानी कि कहां पर ले जाना? लंग्स तक ले जाना। ऐसा रक्त जिसमें ऑक्सीजन नहीं है यानी इम्प्योर ब्लड को हृदय से दूर लंग्स तक ले जाना ताकि उससे कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल किया जा सके और उसमें ऑक्सीजन को मिला के उसे शुद्ध किया जा सके। एफ्लूरेज मालिश तकनीक जो होती है वो किससे संबंधित है? Option number D is correct here, stroked, यानी कि एफ्लूरेज एक फ्रांसीसी शब्द है जिसका अर्थ होता है हल्के ढंग से स्पर्श करने के लिए, यानी कि स्किम, और इसके अंतर्गत जो है स्ट्रोक मालिश की जाती है, यानी कि सहलाना से इसका संबंध है। Okay, now the next question is asking, निम्नलिखित में से कौन सा मालिश का परिणाम नहीं है? Option number D is correct here, sorry option number B is correct here. हड्डियों के घनत्व में, में वृद्धि नहीं होती। मालिश के परिणाम के रूप में यह सही नहीं है कि हड्डियों के घनत्व में वृद्धि होगी, ये गलत है। इसके अलावा शरीर के तापमान में वृद्धि होती है, तंतुओं के लचीलेपन में वृद्धि होती है एवं रक्त प्रचलन में वृद्धि होती है। रूलर ड्रॉप टेस्ट से क्या मापा जाता है? तो संतुलन मापा जाता है, सॉरी रिएक्शन टाइम, प्रतिक्रिया समय को मापा जाता है रूलर ड्रॉप टेस्ट से। रूलर ड्रॉप टेस्ट प्रतिक्रिया समय को मापता है। क्वाड्रिसेप्स फेमोरिस का मतलब क्या होता है? Option number B is correct here, extensor of knee. Quadriceps muscle जो होती हैं चार मांसपेशियों का समूह होती है, क्वाड्रिसेप्स फेमोरिस की बात की जा रही है, तो ये घुटने घुटने के जोड़ पर, पर पैर को फैलाना या एक्सटेंशन इसका सही फंक्शन होता है, नी एक्सटेंशन। टेंडन्स को किस तरह की शक्ति का उत्पादन किया जाता है? तो टेंडन से जो है क्रियाशील और निष्क्रिय आंतरिक दोनों प्रकार की शक्ति का प्रतिपादन किया जाता है। Sorry sorry so sorry friends, निष्क्रिय आंतरिक शक्ति, टेंडन्स से निष्क्रिय आंतरिक शक्ति यानी कि पैसिव इंटरनल फोर्स का उत्पादन किया जाता है। ओके, नेक्स्ट, जिसकी परीक्षण करने के लिए जिसको परीक्षण करने के लिए डिजाइन किया गया है उसी का ठीक ठाक परीक्षण किया जाता है, सिर्फ और सिर्फ उसी का परीक्षण करेगा टेस्ट, तो उसे क्या कहते हैं? तो इसे वैलिडिटी के रूप में जाना जाता है। पर्पस टू मेजर, यानी कि जिस पर्पस से बनाया गया है उसी को मेजर करता है। ट्राइथेलान बहुकूद बहु खेल की खेलकूद प्रतिस्पर्धात्मक मल्टीडिसिप्लिनरी प्रतियोगिता में और एकल प्रतिस्पर्धा में शामिल होते हैं, यानी कि ट्रायथलॉन में किन तीन इवेंट्स को शामिल किया जाता है, ये सीधे सीधे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो option number three is correct here, 1.5 kilometre swimming, 40 kilometre cycling और 10 किलोमीटर रनिंग को शामिल किया जाता है ट्रायथलॉन में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत से एग्जाम में एज इट इज पूछा जा चुका है। व्यायाम के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी हृदय श्वसन संबंधी प्रतिक्रिया है? तो वन, टू एंड थ्री, यानी कि increase in stroke volume, increase in heart rate and in, increase in ventilation rate, sorry, तो इन ती-, ये तीनों ही सही है हृदय श्वसन संबंधी प्रतिक्रिया में व्यायाम के दौरान। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, अपने आप सीखने की सर्वोत्तम विधि निम्न में से कौन सी है? ऑप्शन नंबर बी प्रेक्षण विधि is correct answer. Now the next question is asking that निम्नलिखित में से क्या वंशानुक्रम का विषय, विषय है? तो option number B is correct here, व्यक्तित्व के लक्षण, फीचर्स, यानी कि जो फीचर्स होते हैं इंडिविजुअल्स के वो वंशानुक्रम यानी हेरिडिटी के थ्रू ही नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसफर होते हैं। बैडमिंटन खेल को एशियाई खेलों में पहली बार कब शामिल किया गया? तो nineteen hundred six, 1962 is correct answer. Haemoglobin का मुख्य कार्य क्या होता है? तो option number D is correct here, oxygen को आकर्षित करना एवं ले जाना, यानी कि ट्रांसपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन। रियो 2016 के ओलंपिक खेल का मोटो क्या था? ऑप्शन नंबर बी, अपने मनोवेग से जिए, यानी कि live your passion is correct answer. विशिष्ट एवं स्पष्ट तरीका जिससे ध्येय को प्राप्त कर सकते हैं उसे किस रूप में जाना जाता है? तो उद्देश्य के रूप में जाना जाता है। शिवांती गोल्ड कप का संबंध किस खेल से है? तो वॉलीबॉल से इसका संबंध है। 400 मीटर ट्रैक में चौथा स्टैगर कितनी दूरी पर शुरुआती लाइन से शुरुआत पंक्ति में लगाया जाता है? Option number B 22.38 is correct answer. Okay, 400 metre track की बात यहाँ पे की जा रही है और चौथे स्टैगर की बात की जा रही है। पहला स्टैगर 0 मीटर की दूरी पे, दूसरा 7.04 मीटर, तीसरा 14.71 मीटर, चौथा 22.38 मीटर, पांचवा 30.05 मीटर, छठवां 37.71 मीटर, सातवां 45.38 मीटर और आठवां जो स्टैगर है वो आठवीं आठ जो है 53.05 मीटर पे लगाया जाता है। तो ये सही सीक्वेंस, सही मेजरमेंट है स्टैगर्स के लिए। केंद्रीय नाड़ी तंत्र को उत्तेजित करने वाली दवा कौन सी है जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेट करती है? तो option number D is correct here, amphetamine, जो कि एक प्रकार का स्टिमुलेंट होता है। रूथ ई ग्रोट ने स्वास्थ्य शिक्षा का कौन सा उद्देश्य नहीं सुझाया है? तो व्यक्तियों को प्रेरित करना ये सही नहीं है रूथ ई ग्राउट के अनुसार दिए गए उद्देश्यों में। इसके अलावा मानवीय संबंधों में सुधार, स्वास्थ्य के संबंध में सामाजिक उत्तरदायित्व एवं आर्थिक बचत के संदर्भ में स्वास्थ्य के तथ्य तथा सिद्धांतों का उपयोग, ये सभी शामिल हैं। मीजोसाइकिल की अवधि कितनी होती है? तो देखिए मीजोसाइकिल की बात की जा रही है जो कि कुछ सप्ताह का होता है, यानी कि चार से छह सप्ताह इज करेक्ट आंसर। निम्न में से कौन सा प्राणायाम नहीं है? तो न्योली इज करेक्ट आंसर. ओके, क्योंकि न्योली जो है वो नियम के अंतर्गत शुद्धि क्रियाओं में आता है। निम्न में से कौन सा बिंदु शारीरिक शिक्षा को एकेडमिक विषय बनाने में सहयोगी है? Option number A is correct here, वैज्ञानिक सिद्धांत। Now the last question of the series कि जब एक व्यक्ति वर्तमान सामाजिक मानदंडों को अपनाने के लिए अपने व्यवहार अथवा अभिवृत्ति में बदलाव लाता है तो उसको क्या कहते हैं? और इसको जाना जाता है अनुरूपता के रूप में, इसे अनुरूपता कहते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, good bye.